मैं अगर इसको पुरा अडली प्रैस कर रहा हूं तो यह लैप टॉप तक नहीं जा रहा है हेलो मैंस वेल्कम बैक टो अनदर वीडियो आज मैंने मंगाया है अपने लैप टॉप के लिए हाट टॉप वाला बैग बैंजे कंपनी का जो की मुझे डिलेवर्ड हो गया है तो आज हम इसकी करेंगे अन्बॉक्सिंग और आपको दिखाते हैं इसकी कॉलिटी कैसी है और यह मैंने क्यों मुझवाया है बाइक पे मेरा लैप्टॉप सेफ रहे अगर मैं बाइक पे गिरता भी हूं तो मेरे लैप्टॉप के डिस्पले वगरा सेफ रहे उसके लिए मै अप्पूणyt। वे बाइक लाईङी। अप्पूण बाइकल यह बैंजे का बैल अच्छा है अगे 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 पानी के अंदर नहीं जाएगा यह यूसीट लिए दिया हुगा चार्जिंग केबल के लिए दो पोट है और यह का है फीचने से भार भी आता है और यह कि अंदर लॉग सिस्टम दिया हुग है पास से लिखा विपर यह लॉग सिस्टम है अभी फिलाल मेंने इसका खर जो पर पासेट शेट कर सकते हो यहां से इक छोटा यह है इसको प्रेस खर कर अंदर दबा के पिन से उसके बाद पासवर्ट सैट कर सकते हो तो एक बार इसे अंदर से देखते हैं तिर आपकी रिख टो क्वालेटी भी हैंडिक्स को गाइस यह है कि इसके अदर एक पॉलिफिन है हवा बनीवी है और यह दिया हुआ इसमें पूरा खोलना हो तो इसको खोलना पड़ता है और यह इसका सिर्फ हाट टॉप है फूरा फाइबर है लेकिन कॉलिटी खुड़ी अलग है फुड़ा मजबूत है प्लास्टिक जैसा नहीं लग रहा फुड़ा बड़ता हलका सा है जादा नहीं और यह क्वालिटी अच्छी है इसकी एक बार आप इसको कुशन दिखाओ बैंड यह लिखावा पूरा और इसके अंतर पॉकेट्स हैं डो यह है एक छोटी पॉकेट है यह डाइरी बगरा के लिए है और इसमें लैप्टॉप आएगा एक चैन यहां भी दीवी है स्पेस है माउस वगरा चार्जर वगरा रख सकते हैं बाकी में पर यह लैप्टॉप के लिए है एक बार मैं आपको दिखाता हूं मेरा यह लैप्टॉप है 15.6 इंच का लिनोगो का तो यह इसी के साइच के लिए है बाकी मैं एक बार देखता हूं उसके अंदर फिट आता है नहीं आता यह बिलकुल परफेक्टली इसके अंदर फिट आ रहा है और यह पूरा नीचे तक चला गया इसके बाद इसे बंद कर दिया जो इतना सा स्पेस बसता है हाडली मतलब की इसे बोलेंगे 1.5 इंच के लगबग स्पेस बसता है जिसमें स लैप्टॉप इसके अंदर रखने के बाद भी इसका वेट कुछ ज्यादा नहीं है वैसे यह बहुत हलका बहुत हलका बैग है यह हमने कर दिया इसे लॉक इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ लैप्टॉप का यह बैग का बिल्कुल भी वेट नहीं है और यह मजबूत है यह प्रैस भी नहीं हो रहा पूरा अच्छे से इसका डिजाइन कुछ इस तरह से बना हुआ है जो डाइमेंड शेप जो डिजाइन लिया हुआ इसको उसकी हड़्ीप पैस कर रहा हुआ तो इसकी खौलिटी अच्छी है बाकी मैं इस लैप्टॉप का लिंक दिस्क्रिप्शन में आपको दिखा दूँ, घिटने का हमा लिया आप प्राइस चेक कर सकते हैं मैं और भी मंगवाय तो मिर बनकु यह पड़ पड़ा है बाकी आप चेक क सकते हैं कि आपको कितने का पड़ता है क्योंकि फिलाल जो मैंने ओफर मिल लिया था तो लाश्ट था और यह हाड़ली शायद 5400 के लगबद आपको मिल जाएगा यह मैंने मंगवाया है तो भी मैं आटो फिल डेली जो ट्रेवल करूंगा अपनी बाइट से तो लैप्टोप को सेफ रखने के लिए मुझे एक डैक चाहिए था थोड़ा अच्छी कॉलिटी वाला और जिसमें हाट टॉप हो तो इसका हाट टॉप वो रबड वाला नहीं है पाइबर का है और मजबूत है बहुत इसका मैं पहले भी चेक कर चुका था इसके रिव्यू अगरा मैंने देखे बहुत पसंद आया वाकि मैंने एक बार पैन के भी देखा था तो एक बार आपको पैन के दिखाता हूँ कि मेरे यह कैसा लगेगा अगर पैनने के बाद को अब तो है ऐसा फिल आई अच्छा लग रहा होगा आई हो अच्छा लग रहा होगा पैनने के बाद कम्पर्टेवल है पूरा पुल जाना बढ़ा भी नहीं है कि आपको बहुत भारी-भारी सा लगे ऐसा नहीं है छोड़ा सा है आपको निखाता है अगर है जैकिट के पहनने के बाद भी comfortable लगेगा और बैग में बिल्कुल भी बेट नहीं है बहुत हलका बैग है और इसके अंदर strips वगरा दे भी हैं ये बैग में भी हैं बानने के लिए जैसे किया अगर आप बाई चलाते हो तो यहां से strip बान दो इसको वो आपको अलग से purchase करने प यह मुझे बहुत पसंद आया है और अगर आपको भी यह बैग चाहिए हो तो लिंक में description में डालतू मैं इस बैग का मुझे तो यह बैग बहुत पसंद आया है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share, comment और subscribe करना मत बूलना आज के लिए बस इतन नहीं जल्द मुलाकातों की जैने